दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube चैनल Baaten Sahitya Ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, 1946 में प्रकाशित रामवृक्ष बेनीपुरी के रेखाचित्र संग्रह माटी की मूरतें से हम तीन रेखाचित्रों की चर्चा पिछले वीडियोज में कर चुके हैं, रजिया, बलदेव सिंह और सरजू भैया। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम इसी संकलन से चौथे रेखाचित्र मंगर को पढ़ेंगे। मित्रों, मंगर एक हलवाहा है जो रामवृक्ष बेनीपुरी के गांव बेनीपुर में रहता है। बेनीपुरी जी के पिता श्री फूलवंत सिंह के साथ उसका गहरा लगाव था। बचपन से ही रामवृक्ष बेनीपुरी जी मंगर को देखते उनके मजबूत कंधों का स्पर्श पाया। मंगर हल जुताई के लिए गांव भर में प्रसिद्ध था। उसकी नेकदिली और महीन जुताई के कारण गांव का प्रत्येक किसान मंगर से अपना खेत जुतवाना चाहता था। वह प्रातः ही अपने बैलों को लेकर खेत चला जाता और शाम को देर से लौटता। अपनी मजबूत कदकाठी के कारण उसमें पौरुष और उग्रता सदैव बनी रही। जो भी उसके साथ स्वार्थ की बातें करता उसे मंगर की झिड़कियां सुननी पड़ती। बेनीपुरी जी जब कभी अपने ननिहाल बंसी पचड़ा जाते तो मंगर ही घोड़े की लगाम पकड़े आगे आगे चलता। बेनीपुरी जी के सामने उनके पिता फूलवंत सिंह की दरियादिली की चर्चाएं करता। मंगर का बच्चों के प्रति व्यवहार सहज नहीं होता था। उन्हें बच्चों से वितृष्णा हो गई थी। बेनीपुरी जी लिखते हैं कि उनका पुत्र बचपन में ही चल बसा और लड़की ससुराल जाकर अपनों को भूल गई। इस कारण उन्हें बच्चों से लगाव नहीं रहा। मंगर जीवन भर ईमानदारी से मेहनत करता रहा। अब बुढ़ापे में पति पत्नी दोनों अकेले रहते हैं। पत्नी भकोलिया गांव में छोटे मोटे कार्य करके मंगर का पेट भरती। मंगर स्वाभिमानी था। जब तक शरीर में शक्ति रही रात दिन कमाया। अब शरीर केवल नाम का रह गया। रोग की मार में पहले एक आंख चली गई और बाद में शरीर को अर्धांग मार गया। बेनीपुरी जी ने बड़ी मार्मिक और संवेदनशील अनुभूति का चित्रण किया है। जो मंगर सदैव हष्ट-पुष्ट रहा, बड़ी तल्लीनता से अपनी कर्मभूमि सिंचित करता रहा, उसकी बुढ़ापे में ये हालत, शरीर में शक्ति का नाम नहीं, फिर स्वाभिमान और उत्साह बनाए रखने की भरपूर कोशिश। शरीर अपने आप उठ नहीं सकता, लेकिन जज्बा ऐसा कि अब भी मंगर बेनीपुरी के घर चला जाता। बेनीपुरी जी ने इस करुण दृश्य पर लिखा है, पिछले माघ में मैं घर पहुंचा, सुबह धूप निकल आई थी, लेकिन अपने चिर अभ्यास के अनुसार मैं आंखें मूंदे रजाई में लिपटा पड़ा था। थोड़ी थोड़ी देर पर कुछ गिरने की धम धम की आवाज होती। रजाई से मुंह हटाकर आंखें खोली, देखा सामने पुआल के टाल के नजदीक एक काला सा अस्थि पंजर बार बार खड़ा होने की कोशिश करता और गिरता है। यह क्या? चौंक कर उठा, उस ओर बढ़ा, यह तो मंगर को अर्धांग मार गया है। देखा, आंखें सजल हो उठी, निकट गया, उसे संभाला।
फिर कहा, पड़े क्यों नहीं रहते? ये कैसी चोट लग रही होगी? पड़े पड़े मन उब जाता है बबुआ, मंगर ने जवाब दिया। उफ, नसें ढीली पड़ गईं, खून का सोता सूख गया, लेकिन मानो अब उसमें तरंगें उठती और किसी सूखे सागर की तरह बालू के तट पर सिरधुन पछाड़ खा गिर गिर पड़ती हैं। तो आइए मित्रों, चलते हैं रेखा चित्र मंगर की ओर और इसे पढ़कर समझने का प्रयत्न करते हैं। हट्टा-कट्टा शरीर, कमर में भगवा, कंधे पर हल, हाथ में पैना। मित्रों पैना अर्थात बैल हाँकने की छड़ी, आगे-आगे बैल का जोड़ा, अपनी आवाज के हहास से, हहास अर्थात बैलों को हाँकने वाली उत्साहवर्धक ध्वनि, अपनी आवाज के हहास से ही बैलों को भगाता। मेरे खेत की ओर सुबह सुबह जाता। जब से मुझे होश है मैंने मंगर को इसी रूप में देखा है, मुझे ऐसा लगता है। हाँ, मुझे याद आता है हल के बदले कभी-कभी मुझे भी उसके कंधे पर चढ़ने का सौभाग्य मिल चुका है, लेकिन ऐसे मौके बहुत कम आए हैं, क्योंकि न जाने क्यों मंगर को बच्चों से वह स्वाभाविक स्नेह नहीं जो उसके जैसे लोगों में प्रायः देखा जाता है। उसे देखकर बच्चे भागते ही रहे हैं और आज जब मंगर अशक्य अर्थात शक्तिहीन और जर्जर अर्थात जीर्ण टूटा फूटा पीड़ित हो चुका है, बच्चे हैं मानो इसका बदला चुकाने को अपनी छोटी छड़ियों से उसे छेड़ कर भागते हैं और जब वह झल्लाता अर्थात बहुत बिगड़ जाता, उन्हें मारने के लिए अपनी बुढ़ापे की लकुटिया अर्थात लाठी खोजता या खींचकर गालियां बकने लगता है तो वे खिलखिला पड़ते और मुंह चिढ़ाने लगते हैं। बच्चों से उसकी वितृष्णा अर्थात घृणा या नफरत क्यों हुई? शायद इसलिए तो नहीं कि उसे जो एक ही बच्चा नसीब हुआ वह कमाऊ पूत बनने के पहले ही उसे दगा देकर चल बसा, और जो उसकी एक बच्ची थी तो लूली। मित्रों लूली अर्थात बिना हाथ की असहाय, और जिसकी शादी में उसने इतनी दरियादिली अर्थात उदारता दिखाई, लेकिन एक बार मुसीबत काटने उसके दरवाजे वह पहुंचा तो दामाद ने ऐसी बेरुखी दिखाई, बेरुखी अर्थात रूखापन, कि मंगर का स्वाभिमान उसे वहां से जबरदस्ती भगा लाया। मंगर का स्वाभिमान, गरीबों में भी स्वाभिमान। लेकिन मंगर की खूबी यह भी रही है, मंगर ने किसी की बात कभी बर्दाश्त नहीं की और शायद अपने से बड़ा किसी को मन से माना भी नहीं। मंगर मेरे बाबा का अदब करता था, अदब अर्थात सम्मान करता था, शायद उनके बुढ़ापे के कारण। सुना है मेरे बाबूजी को वह बहुत चाहता था, शायद उनके नेक अर्थात अच्छे स्वभाव के कारण। किंतु मेरे चाचाओं को तो उसने हमेशा अपनी बराबरी का ही समझा और मुझे तो कल तक तू ही कहकर पुकारता रहा है। इसकी मजाल अर्थात सामर्थ्य जो मंगर को बदजुबान कहे।
हलवाहों को मिलने वाली नित दिन की गालियां तो दूर की बात, ऐसा क्यों? उसका खास कारण मंगर का यह हट्टा-कट्टा शरीर और उससे भी अधिक उसका सख्त कमाऊपन, जिसमें ईमानदारी ने चार चांद लगा दिए थे। जितनी देर में लोगों का हल दस कट्टा खेत जोतता, मित्रों कट्टा जमीन का एक माप होता है जो कि जरीब का बीसवां भाग होता है। जरीब जमीन नापने की एक जंजीर होती है जो पचपन या साठ गज की होती है। तो जितनी देर में लोगों का हल दस कट्टा खेत जोतता, मंगर पंद्रह कट्टा जोत लेता और वह भी ऐसा महीन जोतता कि पहली चास में ही सिराऊ मिलना मुश्किल। मित्रों चास अर्थात जोत, पहली चास अर्थात पहली बार जोतने पर ही। मंगर को यह बताने की जरूरत नहीं कि कल किस खेत में हल जाएगा। वह शाम को ही सारे खेतों की आर पार घूम आता, आर पार अर्थात कोना कोना घूम आता और जिसकी ताक होती वहां हल लिए सुबह सुबह पहुंच जाता। जुताई के वक्त किसी की देखरेख की भी जरूरत नहीं। आम हलवाओं के पीछे किसान जो लट्ठा लेकर पड़े रहते हैं, मित्रों लट्ठा लेकर पड़े रहना अर्थात हर समय पीछे लगे रहना, और तो भी वे जी चुराते, ढिलाई करते, आज का काम कल के लिए छोड़ते। यह आदत मंगर में थी ही नहीं। यूं ही रखवाली चाहे हरी फसल की हो या सूखी पसही की। मित्रों पसही अर्थात तिन्नी का चावल, तिन्नी स्वयं उत्पन्न होने वाला एक धान है जिसका चावल फलाहार के काम आता है। खलिहान में चाहे बोझों की सील हो, खलिहान अर्थात वह स्थान जहां पर फसल काट कर रखी जाती है और मांडी जाती है। सील अर्थात जमीन की नमी या अनाज की रास, रास अर्थात ढेर, मंगर पर सब छोड़कर निश्चिंत सोया जा सकता था। दूसरा ऐसा जन मिलेगा कहाँ, फिर क्यों ना उसकी कद्र की जाए। मेरे बाबा कहते थे, मंगर हलवाहा नहीं है, सवांग है। मित्रों सवांग अर्थात नाटकीय व्यवहार वाला व्यक्ति। वह अपने सवांग की तरह ही कभी-कभी रूठ जाता था और जब तब लोगों को झिड़क भी देता था। उसकी झिड़क सबके सिर आंखों पर, उसका रूठना और उसकी मनौती होती। मनौती अर्थात मनाने का कार्य। कभी-कभी बातें कुछ बढ़ भी जाती। एक दिन काफी कहा सुनी हो गई। दूसरी सुबह मंगर हल लेने नहीं आया। इधर से बुलाहट भी नहीं गई। रुपए हैं तब हलवाहे न होंगे। कोई नया हलवाहा लेकर जोता गया। उधर कोई दूसरा किसान आकर मंगर से बोला, मंगरू देख, उन्होंने दूसरा हलवाहा कर लिया है। उन्हें रुपए हैं, हजार हलवाहे मिलेंगे तो तेरे भी शरीर है, हजार गृहस्थ मिलेंगे। चल हमारा हल जोत, तू जो कहेगा मजदूरी दूंगा, लेकिन मेरा सिरदर्द जो कर रहा है। मंगर ने इसका जवाब दिया, और उसका यह सिरदर्द तब तक बना रहा जब तक झक मारकर मेरे चाचा जी फिर उसे बुलाने नहीं गए, क्योंकि चार दिनों में ही मालूम हो गया मंगर क्या है। बैलों के कंधे छिल गए, उनके पैर में फार लग गए। मित्रों, फार हल्की अंकड़ी में लगाए जाने वाला नुकीला लोहा होता है जिससे जमीन खुदती है। खेत में हल तो चला लेकिन न ढेला हुआ न मिट्टी मिली। फिर खेत की आर पर बैठे दिन भर हलवाहे को टुकारी देते रहिए। टुकारी अर्थात टोकना। तब कहीं दस कट्टा जमीन जुते। मंगर के बिना काम चल नहीं सकता। चाचा जी उसके दरवाजे पर खड़े हैं, मंगर भीतर घर में बैठा है। मंगर की अर्धांगिनी भकोलिया ने कहा, मालिक खड़े हैं, जाओ मान जाओ, कह दे मेरा सिर दर्द हो रहा है। मंगर ने चाचा जी को सुनाकर कहा, मालिक जरा इनके सिर पर मालकिन से तेल दिला दीजिएगा। भकोलिया हंसती हुई बोली, तू मुझसे दिल लगी करती है? मंगर के स्वर में नाराजगी थी। मंगर चलो, आपस में कभी कुछ हो ही जाता है, माफ करो। चाचा जी के स्वर में आरजू मिन्नत थी। आरजू मिन्नत अर्थात विनती। जाइए उसी से जुतवाइए जिससे चार दिन जुतवाया है, मुझे ले जाकर क्या होगा? आधी रोटी की बचत भी तो होती होगी। यूं ही नोक झोंक मान मनोवल, मान मनोवल अर्थात रूठना मनाना। फिर मंगर अपना हलवाई का पैना हाथ में लिए आगे आगे और चाचा जी पीछे पीछे। यह आधी रोटी की बचत क्या, इसे समझा आपने? इसे मंगर का खास इजारा समझिए। जहां गांव भर में हलवाहे को एक रोटी मिलती, मंगर के लिए डेढ़ रोटी जाती। वह भी रोटी स्वर्ण की हो और अच्छी पकी हो, उस पर कोई तरकारी भी जरूर हो, क्योंकि मंगर किसी का कच्चा नमक नहीं खाता। मंगर की सभी शर्तें पूरी होती। लेकिन यह डेढ़ रोटी वह खुद खाता, ऐसा आप नहीं समझें। क्या अपनी अर्धांगिनी के लिए लाता? नहीं, आधी के दो टुकड़े कर दोनों बैलों को खिला देता। यों यह आधी रोटी फिर मेरे ही घर आती, लेकिन इसमें कोई काट कपट हो नहीं सकती थी। महादेव मुंह ताके और मैं खाऊं, यह कैसे होगा? मंगर के लिए यह बैल बैल नहीं, साक्षात महादेव अर्थात शिवजी थे। एक आध बार बात बहुत बढ़ गई तो मंगर मेरा गांव छोड़कर चला गया, लेकिन गांव में रहते उसने दूसरे का परिहत नहीं पकड़ा। परिहत अर्थात हल में पीछे की ओर लगी हुई वह लकड़ी जिसे हल चलाते समय हाथ से पकड़े रहते हैं, परिहत या मूठ कहलाती है। दूसरे गांव में भी वह जम नहीं सका। तब तीसरा गांव देखा और अंत में मारा मारा फिर मेरे गांव लौटा। शायद मेरे घर जैसा कद्रदां अर्थात कद्र समझने वाला या काम का सम्मान करने वाला उसे कहीं नहीं मिला।
मंगर का स्वभाव रूखा और बेलौस रहा है। बेलौस अर्थात सच्चा, खरा, दो टूक बात करने वाला, स्पष्ट बात करने वाला या बेरुखी से बात करने वाला। किसी से लल्लो चप्पो नहीं, लल्लो चप्पो अर्थात चिकनी चुपड़ी बातें, लाई लपटाई नहीं, लाई लपटाई अर्थात निंदा या चुगली, दो टूक बातें, दो टूक व्यवहार। तो भी न जाने क्यों मंगर मुझे शुरू से ही स्नेह की नजर से देखता रहा है। शायद इसीलिए कि मेरे बाबूजी उसे बहुत मानते थे। अब भी कहता है, मालिक थे हमारे मंझले बाबू, वह मरे मेरी तकदीर फूटी। और शायद इसलिए भी कि मैं बचपन से ही टूअर हूं। टूअर अर्थात वह ऐसा है बालक जिसकी मां मर गई हो। मां मर गई, पिताजी चल बसे, तभी तो उसने अपना पवित्र कंधा मुझे दिया। और जब कुछ बड़ा हुआ, मैं ननिहाल जाने आने और रहने लगा, तो याद आता है मंगर ही मुझे वहां पहुंचाता। मैं एक छठी घोड़ी पर सवार, छठी घोड़ी अर्थात जिसके पैर छांटे गए हों। मंगर सिर पर सौगात की चीजें और मेरी किताबें लिए। सौगात अर्थात भेंट या उपहार। मंगर सिर पर सौगात की चीजें और मेरी किताबें लिए, घोड़ी की लगाम पकड़े आगे आगे। जहां नीच ऊंच जमीन होती, कहीं मैं घोड़ी से गिर न जाऊं, बगल में आकर एक हाथ से मुझे पकड़ भी लेता। उसके बलिष्ठ हाथों के उस कोमल स्पर्श का अनुभव आज भी कर रहा हूं। ज्यों-ज्यों बड़ा होता गया, घर से मेरा संबंध टूटता गया। बकौल मंगर अर्थात मंगर के अनुसार मैं तो अपने ही घर का मेहमान बन गया, लेकिन जब जब दो चार दिनों के लिए घर जाता, मंगर को उसी रूप और उसी पेशे में देखा करता। कपड़ों से मंगर को वहशत रही है, हमेशा कमर में भगवा ही लपेटे रहता। उसे धोतियां मिली हैं। गोवर्धन पूजा के दिन हर साल एक नई धोती लिए बिना वह बैल के सींगों में लटकन बांधता क्या? यों भी बाबा और चाचा साल में जब तब पुरानी धोतियां दिया करते। घर में शादी ब्याह होने पर उसे लाल धोतियां भी मिली हैं। मेरी शादी में मंगर के लिए नया कुर्ता भी बना था, लेकिन धोतियां हमेशा उसके सिर का ही श्रृंगार रही, जिन्हें वह मुरेठे की तरह अर्थात साफे की तरह लपेटे रहता। और कुर्ता जब मेरी किसी कुटमैती में अर्थात नातेदारी या रिश्तेदारी में वह संदेश लेकर जाता, तभी उसकी देह ढकता। यों साधारणतः वह हमेशा नंग धड़ंग रहता और मैं कहूं मुझे उसका शरीर उस रूप में बहुत ही अच्छा लगता। आज एक कलाकार की दृष्टि से कहता हूं, मंगर को खूबसूरत शरीर मिला था। काला कलूटा फिर भी खूबसूरत। सौंदर्य को रंगसाजी और नक्काशी का मजमुआ समझने वालों की रुचि मैं समझ नहीं पाता। मित्रों, रंगसाजी अर्थात रंग बनाने का काम या रंगों से सजाने का काम, और नक्काशी अर्थात चित्रकारी, और मजमुआ अर्थात संग्रह या ढेर।
सौंदर्य को रंगसाजी और नक्काशी का मजमुआ समझने वालों की रुचि मैं समझ नहीं पाता। यह कहने की गुस्ताखी अर्थात अशिष्टता या बेअदबी के लिए आज भी मैं माफ़ी मांगने को तैयार नहीं। मंगर का वह काला कलूटा शरीर एक संपूर्ण सुविकसित मानव पुतले का उत्कृष्ट नमूना, उत्कृष्ट अर्थात श्रेष्ठ। लगातार की मेहनत ने उसकी मांसपेशियों को स्वाभाविक ढंग पर उभार रखा था। पहलवानों की तरह उनमें अस्वाभाविक उभार नहीं आई थी। उभार अर्थात उभरने या बढ़ने की क्रिया या उठान, जांघें, छाती, भुजाएँ, सब में जहाँ जितनी जैसी गढ़न और उभार चाहिए, बस उतनी ही। न कहीं मांस का लौंदा, न कहीं सूखी काठ। एक सुडौल शरीर पर स्वाभाविक ढंग से रखा एक साधारण सिर। मंगर के शरीर का ख्याल आते ही मुझे प्राकृतिक व्यायाम के हिमायती अर्थात तरफदारी करने वाले मिस्टर मूलर की आकृति का स्मरण हो जाता है। सैंडो के शैदाई शैदाई अर्थात प्रेमी, उससे कुछ निराश हो तो आश्चर्य नहीं। लेकिन आज न वह देवी रही, न वह कड़ाई रहा। मंगर वह नहीं रहा जो कभी था। गरीबी को वह अपने अक्खड़पन से हमेशा धता बताए रहा, लेकिन उम्र के प्रहारों से वह अपने को बचा नहीं सका। उसकी एक एक चोट उसे धीरे धीरे जर्जर बनाती रही और आज उस पर यह कहावत लागू है, सूखी हाड़ ठाठ भई भारी, अब का लदब हे व्यापारी। उसके शरीर के मांस और मांसपेशियाँ ही नहीं गल गई हैं, उसकी हड्डियाँ तक सूख गई हैं। आज का उसका यह शरीर उस पुराने शरीर का व्यंग्य चित्र मात्र रह गया है। बुढ़ापे के प्रहारों के लिए जो ढाल का काम करती, उस चीज़ का संग्रह मंगर ने कभी किया ही नहीं। आज खाए और कल को झक्के, ताको गोरख संग न रखे। मित्रों, इसका अर्थ यह है कि जो वर्तमान में मस्त रहता है और कल की परवाह नहीं करता, गोरखनाथ नाथपंथियों के गुरु उसे अपने साथ नहीं रखते। आज खाए और कल को झक्के, ताको गोरख संग न रखे। का उपासक यह मंगर संग्रह का तो दुश्मन रहा। कोई संतान भी नहीं रही जो बुढ़ापे में उसकी लाठी बनती। उम्र ने इस निरस्त्र अर्थात निहत्थे कवचहीन योद्धा पर वे सभी तीर छोड़े जो उसके तरकश में थे, मगर बुढ़ापे के कारण हल चलाने के योग्य नहीं रह गया। तो कुछ दिनों तक उससे कुछ फुटकर अर्थात छुटपुट विविध काम लिए गए, लेकिन यह भी ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सका। अब एक ही उपाय रह गया था, उसे पेंशन मिले, लेकिन हलवाहों यथार्थ अन्नदाताओं के लिए पेंशन की हमारे अभागे देश में कहाँ व्यवस्था है? और व्यक्तिगत दया का दायरा तो हमेशा ही तंग रहा है। फिर मंगर में जली हुई रस्सी की वह ऐंठन और शायद गर्मी भी है, जिससे दया का बादल हमेशा ही उससे दूर दूर भागता रहा है। दया का बादल चाहता है आशीर्वचनों की शीतल सतह और मंगर के शब्दकोश में उसका सर्वथा अभाव ही समझिए।
इसके बदले आज भी वही बेलोस बातें, झड़प झिड़कियों की आंच जो पानी की क्या बात खून को भी सुखा दे। इसके बावजूद उदारता की स्वाति बूंदें कभी कभी टपकती, किंतु पपीहे की प्यास उससे भले ही बुझे, मंगर के बुढ़ापे की मरुभूमि अर्थात रेगिस्तान उससे सींची नहीं जा सकती। यह दावे के साथ कहा जा सकता है कि आज हम मंगर की हड्डियों का यह झांझर अर्थात यह जर्जर ढांचा भी नहीं पाते अगर उसकी अर्धांगिनी नहीं होती। उसकी अर्धांगिनी भकोलिया मंगर की आदर्श जोड़ी, वही जमुनिया रंग। काली कहकर मैं उसका अपमान क्यों करूं? दो ही बच्चे हुए, इसलिए स्त्रीत्व के उस महान क्षय से, क्षय अर्थात नाश, इसलिए स्त्रीत्व के उस महान क्षय से बहुत कुछ वह बची रही जो मातृत्व का सुंदर नाम पाता है। यही कारण है मंगर जर्जर झरझर हो गया, लेकिन भकोलिया अभी चलती फिरती है। कुछ हाथ पांव चलाकर संग्रह कर लेती और दोनों प्राणियों का गुजर चला पाती है। लेकिन यह भी कब तक, क्योंकि वह बेचारी भी दिन दिन छींचती जाती है। छींचना अर्थात क्षीण होना या खराब होना। भकोलिया मंगर की आदर्श जोड़ी, शारीरिक ढांचे में ही नहीं स्वभाव में भी। वे भी दिन थे जब वह तमक्कर बोलती, तमक्कर अर्थात आवेश या झुंझलाहट से बोलती, झपट कर चलती, न किसी को जल्द मुंह लगाती और न किसी की हेठी अर्थात मानहानि बर्दाश्त करती। जिस किसी ने छेड़ा मानो काली सांपिन के फन पर पैर रखा, लेकिन भकोलिया में सिर्फ फुंकार मात्र थी। फुंकार अर्थात फुफकार अर्थात सांप का गुस्से में मुंह से हवा निकालना। दंशन और विष का आरोप उसके साथ महान अन्याय होगा। पर मर्दों की अपेक्षा औरतें अपने को परिस्थिति के सांचे में ज्यादा और जल्द ढाल सकती हैं। इसका उदाहरण यह भकोलिया है। मंगर आज भी वही मंगर है, मुंह का बैलोस या फूहड़ कहिए, लेकिन भकोलिया वही नहीं रही। किसी का बच्चा खिला दिया, किसी का कुटान पिसान कर दिया, कुटान पिसान अर्थात कूटने पीसने का काम, किसी का गोबर पात दिया, किसी का पानी भर दिया और जो कुछ मिला उसमें पहले मंगर को खिलाकर आप पीछे खाने बैठी। किंतु इतना करने पर भी वह हमेशा मंगर की फटकार सुना करती है। मंगर अपना सारा पित्त और पुरानी झड़प अब ज्यादातर इसी पर झाड़ता है। मित्रों, पित्त अर्थात प्रकोप या क्रोध शरीर के तीन प्रसिद्ध दोषों में से एक, जो कि वात, पित्त और कफ होते हैं। मंगर अपना सारा पित्त और पुरानी झड़प अब ज्यादातर इसी पर झाड़ता है। भगवान की मर्जी कहकर मंगर जिसके नाम पर अपनी मुसीबतों के बिसर जाने का प्रयत्न करता रहा, बिसरना अर्थात भूल जाना, उस भगवान ने पार साल अर्थात पिछले साल उसकी और दुर्गत कर दी। उसे जोरों से अधक पारी उठी। अधक पारी अर्थात आधे सिर का दर्द।
बकोलिया उसकी चिल्लाहट से पसीज किसी दया की मूर्ति से दालचीनी अर्थात दालचीनी मांग लाई और उसे बकरी के दूध में पीसकर उसका लेप उसके ललाट पर कर दिया। बाई पुटपुरी पर और आंख पर भी लगा दे। पुटपुरी अर्थात कनपटी। मंगर ने लेप की पहली ठंडाई अनुभव कर कहा, भकोलिया हुक्म बजा लाई। हुक्म बजाना अर्थात कहना मानना। लेकिन यह क्या, जहां जहां लेप था वहां अजीब जलन शुरू हुई। जलन जख्म में बदली और जख्म ने उसकी एक आंख ले ली। जब मैं घर गया, बबुआ जी मेरी एक आंख चली गई, मैं काना हो गया, कहकर मंगर रोने लगा। शायद मंगर को मैंने यही पहली बार रोते देखा। मैं उसे ढाढ़स दे रहा था, लेकिन मेरा हृदय और विपदा अकेली कब रही। पिछले माघ में मैं घर पहुंचा, सुबह धूप निकल आई थी, लेकिन अपने चिर अभ्यास के अनुसार मैं आंखें मूंदे रजाई से लिपटा पड़ा था। थोड़ी थोड़ी देर पर कुछ गिरने की धम धम आवाज होती। रजाई मुंह से हटाकर आंखें खोली, देखा सामने पुआल के टाल के नजदीक, मित्रों पुआल पके हुए धान या कोदो आदि के डंठल जिनसे दाने अलग कर लिए गए हों, और टाल पुआल का पुंज या समूह। सामने पुआल के टाल के नजदीक एक काला सा अस्थि पंजर बार बार खड़ा होने की कोशिश करता और गिरता है। यह क्या? चौंक कर उठा, उस ओर बढ़ा, यह तो मंगर है। सुना था मंगर को अर्धांग मार गया है। अर्धांग अर्थात पक्षाघात या लकवा। देखा, आंखें सजल हो उठी, निकट गया, उसे संभाला, फिर कहा, मंगर पड़े क्यों नहीं रहते? यह कैसी चोट लग रही होगी? पड़े पड़े मन ऊब जाता है बबुआ, मंगर ने जवाब दिया। उफ, नसें ढीली पड़ गई, खून का सोता अर्थात स्रोत या झरना सूख गया, लेकिन मानो अब भी उसमें तरंगे उठती और किसी सूखे सागर की तरह बालू के तट पर सिर धुन पछाड़ खा गिर गिर पड़ती हैं। कैसा करुण दृश्य। मित्रों, माटी की मूर्ति में भारतीय मिट्टी की महक है। भारत का ग्रामीण समाज इस कृति में अमृतत्व पा गया है। इस कृति की रचना से बेनीपुरी जी ने हिंदी के सर्वश्रेष्ठ शब्द चित्रकार के रूप में ख्याति पाई है। इसका कारण शायद यह है कि लेखक ने कदाचित पहली बार इन कृतियों के माध्यम से हिंदी के पाठकों की रुचि बदलने का प्रयास किया। इन मूर्तों के द्वारा लेखक ने ग्रामीण समाज के स्वच्छ, सरल, सुंदर, संवेदनशील प्राणियों की ओर हमारा ध्यान आकृष्ट किया। साहित्यकार सामान्य व्यक्ति की अपेक्षा अधिक संवेदनशील और जागरूक प्राणी होता है। जीवन के बीतते दिन उसके मनोप्राण पर अपनी अवशिष्ट परतें छोड़ते जाते हैं। अतीत के ये क्षण अचानक कभी उसके मन को झकझोर देते हैं कुछ कहने के लिए, कुछ लिखने के लिए। कलाकार के इस मानसिक क्षण की ओर इंगित करते हुए बेनीपुरी जी ने अपना अनुभव इन शब्दों में व्यक्त किया है। हजारीबाग सेंट्रल जेल के एकांत जीवन में अचानक मेरे गांव और मेरे ननिहाल के कुछ ऐसे लोगों की मूर्तें मेरी आंखों के सामने आकर नाचने लगी और मेरी कलम से चित्रण की याचना करने लगी। उनकी इस याचना में कुछ ऐसा जोर था कि अंततः यह माटी की मूर्तें तैयार होकर रही। माटी की इन्हीं मूर्तों में से एक मूर्त है मंगर की। इस रेखा चित्र में लेखक ने प्रथम कोटि के खेतीहर मजदूर मंगर का रेखांकन अत्यंत सजीवता से किया है। मंगर खेतों में काम करने वाला एक साधारण मजदूर है, परंतु यह मजदूर एक औसत ग्रामीण के समान सदैव अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए सतर्क है। मंगर के चरित्र की सबसे बड़ी खूबी उसका स्वाभिमान है। वह न तो किसी को अपने से बड़ा मानता है और न किसी की बात सहन करता है। यह और बात है कि वह अपने बड़ों का अदब करता है, जैसा कि वह बेनीपुरी जी के बाबा का अदब करता है। मंगर की एक अन्य विशेषता है उसका सख्त कमाऊपन, अर्थात कड़ी मेहनत और ईमानदारी। अपनी इन्हीं विशेषताओं के कारण वह अन्य हलवाओं से नितांत अलग है। मेहनत की कमाई खाने के कारण ही उसके भीतर का स्वाभिमान जागृत है। उसकी मांग गांव के समस्त हलवाओं से अलग है। जहां गांव भर के हलवाओं के लिए एक रोटी मिलती, मंगर के लिए डेढ़ रोटी जाती। उसके साथ सब्जी भी अवश्य होनी चाहिए, पर उसकी सभी शर्तें पूरी की जाती थीं, क्योंकि उस जैसा परिश्रमी और ईमानदार हलवाहा आसपास के गांवों में भी दुर्लभ था। मंगर की इस डेढ़ रोटी का रहस्य खोलते हुए बेनीपुरी जी लिखते हैं, लेकिन ये डेढ़ रोटी वह खुद खाता, ऐसा आप नहीं समझें। आधी के दो टुकड़े कर वह दोनों बैलों को खिला देता। महादेव मुंह ताके और मैं खाऊं, यह कैसे होगा? मंगर के लिए ये बैल बैल नहीं, साक्षात महादेव थे। ऐसा किसान किसी भी देशभक्त, पुजारी, दार्शनिक या वैज्ञानिक से कम महत्वपूर्ण नहीं हो सकता। वह कृषि कर्म नहीं कर रहा, भक्ति कर रहा है, लोक कल्याण का कार्य कर रहा है और इन सब के ऊपर वह सच्चे मानव धर्म की स्थापना कर रहा है। बचपन से लेखक को उसका स्नेह मिलता रहा। मंगर के बलिष्ठ हाथों के कोमल स्पर्श को लेखक आज भी महसूस करता है। मंगर के शरीर की खूबसूरती का वर्णन लेखक मुग्ध होकर करता है। काला कलूटा फिर भी खूबसूरत। खेतों में खून पसीना एक कर देने वाला मंगर उम्र के धक्कों से स्वयं को नहीं बचा सका। उम्र की एक एक चोट उसके शरीर को खोखला करती रही। धीरे धीरे बुढ़ापे के कारण वह हल चलाने के लायक नहीं रह गया। उसका बेटा तो बचपन में ही चल बसा था। लूली लड़की के पति ने कभी अपने ससुर को ढंग से पूछा ही नहीं। बुढ़ापे में उसका सहारा बनने के लिए कोई नहीं था।
कुछ समय तक तो वह इधर उधर छिटपुट कर अपना गुजारा चलाता रहा, बाद में तो उसमें कुछ भी काम करने लायक शक्ति नहीं रही। अपने रूखे बेलोस और स्वाभिमानी स्वभाव के कारण वह किसी की दया का पात्र भी नहीं बन पाया। उसकी पत्नी भकोलिया ही उसके बुढ़ापे का एकमात्र सहारा थी। किसी का गोबर पाथ कर, कुटाई पिसाई कर, किसी के बच्चे को खिलाकर भकोलिया कुछ न कुछ कमा लेती थी, जिससे दो प्राणियों का गुजारा चल जाता था। परंतु वह भी धीरे धीरे क्षीण होती जा रही थी। आदर्श भारतीय नारी की तरह पहले मंगर को खिलाकर बाद में वह स्वयं बचा कुचा खाने बैठती। इस पर मंगर का सारा गुस्सा और रौब भी अब उसे ही सहना पड़ता था। उम्र के तकाजे से मंगर दूसरों पर निर्भर हो गया था। अपने पर आने वाली हर मुसीबत को वह भगवान की मर्ज़ी कहकर भूल जाने की कोशिश करता था। अब की बार उसका अर्धांग बेकार हो गया। अर्धांग के आक्रमण के समय उसकी पत्नी भकोलिया ने बकरी के दूध में पीसकर दालचीनी का लेप उसके मस्तक पर कर दिया था। इस लेप की क्षणिक शीतलता को महसूस कर मंगर ने इसे अपनी बाईं आंख पर भी लगवा लिया, परंतु यह शीतलता शीघ्र ही जलन में बदल गई और जलन जख्म में परिवर्तित हो गई और इसी जख्म के कारण उसकी बाईं आंख चली गई। अपने काने हो जाने के दुख पर मंगर जीवन में पहली बार रोया। अर्धांग के कारण मंगर उठने बैठने में भी असमर्थ हो गया। जवानी में डटकर मेहनत करने वाला मंगर बैठे बैठे ऊब जाता। इस बीमारी ने उसे विवश कर दिया था। किसी न किसी तरह वह उठने की कोशिश करता और बार बार चोट खाता। मंगर की इस कारुणिक दशा को देखकर लेखक की आंखें भर आती हैं। बचपन के सभी दृश्य आंखों के सामने चलचित्र की भांति गुजर जाते हैं। यहाँ लेखक के मन में प्रश्न उठता है कि इस दयनीय स्थिति में मंगर का उत्तरदायित्व समाज पर होना चाहिए। यह प्रश्न मंगर का ही नहीं, बल्कि उसके जैसे कर्मठ और ईमानदार अन्य मजदूरों के लिए भी है कि उनका भार कौन संभाले। यह सच है कि जीवन के अंतिम चरण में दयनीय स्थिति पर पहुंच जाने के कारण इनका उत्तरदायित्व समाज पर है, न कि इन व्यक्तियों पर। मित्रों, मंगर के चरित्रांकन में लेखक द्वारा माटी की मूर्तों की भूमिका में लिखे गए ये शब्द अत्यंत सटीक हैं। ये मूर्तें न तो किसी आसमानी देवता की होती हैं, न अवतारी देवता की। गांव के ही किसी साधारण व्यक्ति मिट्टी के पुतले ने किसी असाधारण अलौकिक कर्म के कारण एक दिन देवत्व प्राप्त कर लिया, देवता में गिना जाने लगा और गांव के व्यक्ति व्यक्ति के सुख दुख का दृष्टा सृष्टा बन गया। मंगर की यह मूर्त लेखक ने गहरी श्रद्धा के कारण बेहद लगन से गढ़ी है। भाषा सरल है, तद्भव शब्दों का प्रयोग है, जनपद विशेष की बोली के अनेक शब्दों का सहज स्वाभाविक प्रयोग है, भावुक, गहन अनुभूतियों से पूर्ण, ओजमयी, अलंकृत शैली का प्रयोग है। तो मित्रों, यह था रेखाचित्र मंगर। आशा है आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। पीडीएफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाने के लिए घंटी वाला बटन दबाएं और देखते रहें Baaten sahitya ki. धन्यवाद।